नमस्कार व्यूअर्स, आज हम आपको एक कंसोलिडेटेड वीडियो दिखा रहे हैं sector 97 के सभी gated plotted projects greater Faridabad यानी नहर पार में। और इन सभी वीडियोस में आप देखेंगे कि हमने यही रोड माता अमृतानंदमयी मार्ग रोड से ही उन प्रोजेक्ट्स पर गए हैं। यहाँ पर आगे चल के आप सीधे भी जा सकते हैं इस, या फिर लेफ़्ट ले सकते हैं। लेफ़्ट लेंगे तो आप sector 98 से होते हुए पहुँचेंगे, सीधे जाएंगे तो आप आगे जाके खीरी कलान रोड की तरफ लेफ़्ट ले सकते हैं और वो रोड काफ़ी बेटर कंडीशन में है। तो देखते हैं हमारे सभी sector 97 के प्रोजेक्ट के वीडियोस। नमस्कार व्यूअर्स, आज हम आए हैं फिर से sector 97 में ग्रेटर फरीदाबाद यानी नहर पार में। और ये sector 97 में आज जो हम प्रोजेक्ट देखेंगे ये है मौलिक का concordia लिविंग। ये प्रोजेक्ट डीडीजे प्रोजेक्ट नहीं है, मतलब ये अफोर्डेबल प्रोजेक्ट नहीं है और इस वजह से यहाँ पर जो साइजेस हैं वो 180 स्क्वायर यार्ड से स्टार्ट होते हैं। जनरली आप देखेंगे डीडीजे में जो प्रोजेक्ट्स होते हैं दीनदयाल जन आवास योजना में, वो उनके साइजेस 100 के आसपास से स्टार्ट होते हैं, 100 स्क्वायर यार्ड के हिसाब से। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो प्लॉट्स हैं वो स्टार्ट होते हैं लगभग 180 स्क्वायर यार्ड से और it goes up to 335 square yards. तो ये रास्ता है, जब हम sector 97 की तरफ जाते हैं तो सबसे पहले हम श्री अमृतानंदमयी मार्ग पर जाते हैं और उसके बाद ये जो रोड है वो आगे जाके at some point FNG से कनेक्ट होगी। तो एक ऑप्शन तो ये है कि हम यहाँ से सीधे चलें और आगे जाकर फिर हम 97 की तरफ लेफ़्ट लें, लगभग यहाँ से 2 किलोमीटर आगे जाके। अदरवाइज़ यहाँ से आप लेफ़्ट ले सकते हैं, ये रोड जब बनेगी। फ़िलहाल तो रोड्स की कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है, पर जब ये रोड बनेगी तो ये सीधे आपको 97 पहुँचाएगी, बट वो मास्टर प्लान हम 2031 की बात कर रहे हैं। तो ये ओवरऑल आप देख सकते हैं जो रास्ता है, हम 97 में ऑलरेडी एंटर कर चुके हैं। ये ऊपर जो है आपका फ्रेट कॉरिडोर जा रहा है। तो यहाँ पर ये फ़िलहाल एग्जिस्टिंग रोड्स हैं जिनके साइजेस ऑब्वियसली आप देख सकते हैं 9 से 12 मीटर के आसपास हैं। फ़िलहाल ये लिमिटेशन है, अगर आप यहाँ पर रहने की सोच रहे हैं तो ये एक लिमिटेशन है कि अभी यहाँ पर कोई कॉमर्शियल सेटअप नहीं है और यहाँ पर रोड्स वाइज भी ज़्यादा आपको यहाँ पर रोड्स इसी साइजेस की मिलेंगी, बट आगे जाके मास्टर प्लान 2031 में और भी रोड्स यहाँ आसपास आनी है। तो ये है प्रोजेक्ट Amolik concordia. यहाँ पे साइजेस जैसे मैंने बताया 180 square yards to approximately 335 square yards है। जो रेट है यहाँ पर, क्योंकि साइजेस ज़्यादा हैं तो कहीं ना कहीं वो बैलेंस आउट हो जाते हैं। और जो रेट्स हैं यहाँ पर अभी 65,000 टू 70,000 पर स्क्वायर यार्ड यहाँ पर रेट्स हैं जो चल रहे हैं, और बड़े साइजेस के लिए वो 65 से थोड़ा कम भी हो सकता है। तो ये हमने एक तरफ से एंटर करके देखा, अभी आगे यहाँ पे जाके फिर प्लॉट्स हैं, कभी कंस्ट्रक्शन चल रहा है तो हम इतना आगे नहीं जा पाएंगे। और ऐसे ही आगे जाकर भी एक और एंट्रेंस जो उसकी मेन एंट्रेंस रहेगी वहाँ भी हम इसको देख सकते हैं। ओवरऑल आप देख सकते हैं कि काफ़ी फोकस किया है एक फैंसी स्ट्रक्चर पर। ये जो ओवरऑल प्रोजेक्ट है 27.5 एकर्स में ये प्रोजेक्ट बना है, तो लग्जरी प्रोजेक्ट है ये, अनलाइक DDJ जहाँ पर कम एरिया में ज़्यादा प्लॉट्स आपको मिलेंगे क्योंकि वहाँ पे छोटे साइजेस से भी प्लॉट स्टार्ट होते हैं। तो रेट्स की हमने जैसे बात करी, यहाँ पर आपको 65 के प्लस माइनस आपको पर गज रेट आपको मिलेगा यहाँ पर। और जो रोड्स हैं, हम ये जो अभी हम रोड एंटर किए हैं Omaxe city से पहले की रोड है, ऐसे ही Omaxe city क्रॉस करके भी अभी आपको एग्जिस्टिंग रोड से यहाँ पर जो एंट्री हो वहाँ से भी मिल सकती है। बट आगे जाकर मास्टर प्लान के हिसाब से यहाँ जो रोड होगी वहाँ से एंट्री होगी इवेंचुअली। तो काफ़ी आप फोकस यहाँ पे देख सकते हैं, आप स्ट्रीट लाइट्स से ही समझ सकते हैं कि लग्जरी प्रोजेक्ट होने वाला है। इसके अलावा हमने Amolik का एक और प्रोजेक्ट Amolik एस्ट्रोवुड्स जो कि sector 98 में, वो भी कवर किया था, उसका भी आप वीडियो देख सकते हैं। और भी प्रोजेक्ट्स हम sector 97 और 98 के कवर करेंगे। ग्रेटर Faridabad Neharpar में सिचुएटेड Omaxe city प्रोजेक्ट। हमने इससे पहले ग्रेटर फरीदाबाद के sector 98 के प्रोजेक्ट्स को डिटेल में देखा है, सारे प्रोजेक्ट्स को जो भी गेटेड प्रोजेक्ट्स हैं, प्लॉटेड प्रोजेक्ट्स हैं। और अब हम 97 पर फोकस रखेंगे अपना। हमने ऑलरेडी Soha olive town पहले कवर किया है, आज हम देखेंगे Omaxe city. हम अभी माता अमृतानंदमयी मार्ग पे ही हैं और यहाँ से अगर हम सीधे चले जाएंगे और सेंट पीटर्स को क्रॉस करते हुए आगे जाएंगे तो जो चौराहा है जो खीरी कलान की तरफ जाता है वहाँ से लेफ़्ट लेंगे तो खीरी कलान क्रॉस करते हुए हम टूवर्ड्स Omaxe city जा सकते हैं। अदरवाइज़ हम यहाँ से लेफ़्ट लेकर फिर आगे जाकर राइट लेकर मंशा ओक से होते हुए फिर खीरी कलान जाकर भी sector 97 पहुँच सकते हैं। तो ये दो पॉसिबल रास्ते हैं।
जहाँ से आप पहुँच सकते हैं टूवर्ड्स Omaxe city. और जब आप Omaxe city की तरफ जाएंगे तो आप नीचे वहाँ पे फ्रेट कॉरिडोर को क्रॉस करते हुए जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर हम जा रहे हैं। तो फ्रेट कॉरिडोर जो है वो मुंबई तक जाता है, एक इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है। तो इसको हम पास करते हुए जाएंगे। अभी ये एग्जिस्टिंग रोड है, आगे जाकर एक 24 मीटर की रोड यहाँ पर जहाँ हम चल रहे हैं उससे परपेंडिकुलर लगभग होते हुए आएगी और 24 मीटर की रोड जो है वो मेन एंट्रेंस होगी टू Omaxe city. हम जितने भी प्रोजेक्ट्स देखते हैं अभी 98 97 में, उसमें अगर कोई सबसे स्ट्रॉन्ग सिक्योरिटी अगर आप देखेंगे, जिससे जो एक वेक्टर होता है to define the overall maintenance, वो आप सबसे अच्छी देखेंगे Omaxe city में, जैसे हम यहाँ पर देख रहे हैं। काफ़ी अच्छा यहाँ पर एंट्रेंस बनाया है इन्होंने, काफ़ी वेल मेंटेन्ड सोसाइटी है। राइट साइड में आप ग्रीन देख सकते हैं, इससे पहले कॉमर्शियल स्पेस था। लेफ्ट साइड में बड़े साइजेस के प्लॉट्स हैं एंट्रेंस में आते ही, और कुछ यहाँ पर छोटे साइज़ के प्लॉट्स हैं 104, जो कि ग्रीन के ठीक साथ हैं, 104 स्क्वायर यार्ड के। तो वो मुझे लगता है कि काफ़ी एक, अगर आप छोटे यूनिट्स देख रहे हैं तो बहुत ही प्राइम लोकेटेड वो प्लॉट्स हैं, जो कि जनरली छोटे साइज़ के प्लॉट्स नहीं होते हैं। तो हमने देखा एंटर करते ही कॉमर्शियल था, फिर ग्रीन स्पेस आया राइट साइड में, लेफ़्ट में बड़े प्रोजेक्ट, बड़े प्लॉट्स हैं। और अब हम आगे बिल्कुल इसके राइट मोस्ट साइड में आ गए हैं और यहाँ पे आप आगे जाके देख सकते हैं कुछ कंस्ट्रक्शन भी कर रहे हैं लोग। तो ये इसकी बाउंड्री है। ओवरऑल आप देखते ही पहचान सकते हैं कि ये सोसाइटी जो है one of the best maintained society है। आप पीछे इसके देख सकते हैं Amolik concordia लिविंग को भी, और इसके पीछे जो आप प्लॉट यहाँ भी देख रहे हैं आप, जो बनता हुआ प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन होता हुआ, उसके आगे कम्युनिटी स्पेस है। तो क्योंकि ये कम्युनिटी स्पेस है, अभी उसको इन्होंने बाउंड्री वॉल से कवर नहीं किया है, बट ये ओवरऑल Omaxe city में जो प्लॉटेड डेवलपमेंट है उसका प्लान मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था। यहाँ पे अब आप लेफ़्ट साइड में देखेंगे लगभग 120 125 स्क्वायर यार्ड के प्लॉट्स। तो ये अगर हम मेंटेनेंस की बात करें, अगर 98 97 में और जो बने हुए ऑलरेडी गेटेड प्लॉटेड प्रोजेक्ट्स हैं, उसमें मंशा ओक्स और Omaxe city आपको दिखेगा, जहाँ पे अच्छी ग्रीनरी हो रखी है। अगर आप सिक्योरिटी देखेंगे तो बेस्ट आपको Omaxe city में दिखेगी।
तो ये कुछ स्टैंड आउट फैक्टर्स हैं जो Omaxe city के फेवर में हैं। रेट्स जो यहाँ पर हैं वो sixty five thousand to seventy thousand per square yard हैं एज ऑफ अक्टूबर 2024। यहाँ पे कुछ प्लॉट्स जो हैं वो ऑलरेडी उनकी रजिस्ट्री हो चुकी है, तो आपको कुछ ऐसे ऑप्शंस भी यहाँ पर दिखेंगे। कितना अच्छा ग्रीन यहाँ पर इन्होंने बनाया है ग्रीन स्पेस। नो डाउट अभी फ़िलहाल आपको कोई और प्रोजेक्ट इतना अच्छा ग्रीन स्पेस के साथ नहीं मिलेगा। और आगे जाके अभी फिर हम थोड़ा आगे जाएंगे अगर, तो लेफ़्ट साइड में और थोड़ा ग्रीन स्पेस आपको दिखेगा। तो ये ओवरऑल इसका स्ट्रक्चर है। जो साइजेस हैं यहाँ पर 100 टू 180 स्क्वायर यार्ड लगभग हैं साइजेस। टोटल प्रोजेक्ट 13.1 एकर्स का है और रेट्स की हमने ऑलरेडी बात करी है, 65,000 टू 70,000 के आसपास पर स्क्वायर यार्ड आपको यहाँ पे मिल सकते हैं प्लॉट्स। तो ये हम ग्रीन स्पेस जिसकी बात कर रहे थे वो आप, आप लेफ़्ट साइड में देख सकते हैं। और आज नमस्कार व्यूअर्स, आज हम आए हैं sector 97 में देखने Anushree greens प्रोजेक्ट। तो ये फ़िलहाल हम अगर चलेंगे Omaxe city की रोड पे और आगे लगभग एक किलोमीटर आगे जाएंगे तो वहाँ से लेफ़्ट लेके आप पहुँचेंगे यहाँ पर Anushree greens. तो भी पोजीशन इसकी ये है कि रेरा अप्रूव्ड ये प्रोजेक्ट है और लगभग 8 एकड़ का ये प्रोजेक्ट है। 125 टू 178 स्क्वायर यार्ड्स के यहाँ पे प्लॉट्स हैं लगभग। तो अभी आप देख सकते हैं डेवलपमेंट वाइज बाउंड्री यहाँ पर बनी है। बाकी अभी रोड्स और सीवेज एटसेट्रा का काम अभी होना है यहाँ पर। तो ये इनिशियल स्टेजेस हैं। अगर हम रेट की बात करें तो इस टाइम पर लगभग 50 टू 55,000 पर गज यहाँ पर रेट चल रहा है, 50 से 55 हज़ार। और ये सब जो भी अवेलेबिलिटी है वो रीसेल में है। ये लैंडस्पेक्ट बिल्डर का ये प्रोजेक्ट है। लैंडस्पेक्ट के बारे में आप गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं गूगल रिव्यूज़ पर उसका फीडबैक। बाकी ये डिटेल्स मैं आपको बताना चाह रहा था एक और प्रोजेक्ट की sector 97 ग्रेटर Faridabad Neharpar में। ऐसे ही और वीडियोस हम और जल्द ही लाने वाले हैं, तो प्लीज़ इस चैनल के साथ बने रहिए। Thank you so much. नमस्कार व्यूअर्स, आज हम देखेंगे फरीदाबाद में एक और प्लॉटेड गेटेड सोसाइटी। आज हम देखेंगे sector 97 में सिचुएटेड एडोर smart city को। और इसमें जो प्रोजेक्ट है डिवाइडेड है दो फेजेस में, phase one and phase two. हम कवर करेंगे क्या साइजेस यहाँ पे अवेलेबल हैं, क्या रेट्स फ़िलहाल यहाँ पर ऑनगोइंग हैं और ओवरऑल क्या फीडबैक है, क्या सिचुएशन है, उसको हम आज देखेंगे as part of this video.
तो यहाँ तक पहुँचने के लिए सबसे पहले आप, अगर आप दिल्ली की तरफ से आ रहे हैं तो आप आएंगे माता अमृतानंदमयी मार्ग पर, जो कि एक बड़ी रोड है और राइट में यहाँ पर अमृता हॉस्पिटल है। अगर हम इसी रोड से सीधे आगे चलते हैं तो आप फाइनली खैरी कलान जो जाती है रोड उसको लेफ़्ट लेंगे वहाँ के लिए, और वहाँ से आगे चलेंगे आप जाएंगे या तो Soha olive town या फिर Omaxe city वाली जो इंटरनल रोड्स हैं वहाँ से आप आगे जाकर लगभग एक डेढ़ किलोमीटर आगे जाकर आप पहुँच सकते हैं एडोर smart city. जैसे मैंने पहले बताया यहाँ पर दो फेजेस हैं, phase one and phase two. Phase one launch हुआ था लगभग दो साल से कुछ महीने पहले, so approximately 2.3 months back phase one launch हुआ था 2022 मिड में, और यहाँ पर 8.1 एकर्स का फेज़ वन था। जो साइजेस फेज़ वन में अवेलेबल हैं वो 116 टू 158 स्क्वायर यार्ड हैं। इसके अलावा उसके लगभग सिक्स टू सेवन मंथ्स बाद में लॉन्च हुआ phase two, Adore smart city phase two, जो कि लगभग दस दशमलव दो एकर्स, टेन पॉइंट टू एकर्स का लैंड है। और यहाँ पर जो साइजेस हैं वो 128 से 167 square yard, 128 to 167 square yard गज के साइजेस में प्लॉट्स अवेलेबल हैं। फ़िलहाल आप कंस्ट्रक्शन देख सकते हैं यहाँ पर जो अभी सिचुएशन है। तो अगर आप देखेंगे तो ग्रीनरी यहाँ पर इन्होंने अच्छी कर रखी है, आपको काफ़ी ग्रीनरी दिखेगी यहाँ पर, बट मेंटेन्ड उस तरह से नहीं है। जो लाइटिंग है वो इंटरनल है, वो अच्छी बात है, बट ओवरऑल अगर आप मेंटेनेंस देखेंगे तो बाकी सोसाइटी के कंपैरिजन में जो इसी लगभग इसी कंडीशन में है, आप यहाँ पे थोड़ा उसको पीछे पाएंगे। जो रेट्स यहाँ पर हैं अभी फ़िलहाल वो फोर्टी फाइव थाउजेंड, पैंतालीस हज़ार से पचपन हज़ार पर गज तक रेट्स हैं। It depends on the size, on the phase that it belongs to, कौन से फेज़ में वो है वो भी एक बड़ा फैक्टर है। और इसके अलावा क्या लोकेशन है विद इन द प्रोजेक्ट, क्या वो पार्क फेसिंग है, तो इस तरह की चीज़ें भी यहाँ पर अपना एक रोल प्ले करती हैं।
ये बात सही है कि यहाँ पर जो रेट्स हैं फ़िलहाल सेक्टर 97 के कंपैरिजन में थोड़े कम हैं। इसका एक कारण बताया जा रहा है कि लेटली अभी रिसेंट पास्ट में थोड़ा सा यहाँ पर स्लो हुआ है कंस्ट्रक्शन वर्क। आप देख सकते हैं कि जो सिक्योरिटी है वो भी यहाँ पर अभी फुल फ्लैश नहीं है। तो अभी दिख रहा है कि पोजीशन में थोड़ा टाइम है, वो एक वन ऑफ़ द रीज़न्स हो सकता है। आप यहाँ आएँगे तो आपको दिखेगा कि एक अच्छा प्लान है। ग्रीनरी आप देखेंगे जनरली इस तरह से इन फ्रंट ऑफ़ प्लॉट्स इतना थॉटफुली नहीं होती है बट उसको मेंटेन उस तरह से नहीं किया जा रहा है। बट देखना होगा कि इवेंचुअली ये प्रोजेक्ट कैसे निकल कर आता है। फ़िलहाल यही हम आपको दिखाना चाह रहे थे। आगे जैसे इस प्रोजेक्ट में डेवलपमेंट होता है उसको भी हम कवर करते रहेंगे और भी प्रोजेक्ट्स हम आगे देखेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करेगा और इस वीडियो को लाइक करेगा। Thank you so much. नमस्कार व्यूअर्स, आज हम देखेंगे Emerald Gulmohar project sector 97 Faridabad Neharpar में। ये जो प्रोजेक्ट है लगभग 8.25 एकड़्स में सिचुएटेड है सेक्टर 97 में। और अगर आप देखेंगे तो ये ठीक एडोर smart city का जो गेट है उसके सामने इसका मेन गेट फ़िलहाल है। आगे जाकर इनके गेट जो हैं वो अलग रोड के सामने आएँगे। यहाँ तक पहुँचने के लिए हम माता अमृतानंदमयी मार्ग से ही जाएँगे और आगे जाकर फिर हम खेरी कलान की तरफ होते हुए पहुँचेंगे सेक्टर 97 में। सेक्टर 97 के ऑलरेडी हमने कई सारे प्रोजेक्ट्स कवर किए हैं और ये उसी सीरीज़ में एक और प्रोजेक्ट है Emerald gulmohar. इसकी एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि रेरा में जब ये रजिस्टर हुआ था तो एमराल्ड का जो स्पेलिंग थी वो डिफरेंट थी, तो इसको लेकर काफ़ी मिसअंडरस्टैंडिंग रही है। बहरहाल जैसे मैंने बताया कि 8.25 एकड़्स का टोटल ये प्रोजेक्ट है। ये आप देख सकते हैं एडॉब smart city का मेन गेट था जिसके ठीक अपोजिट ये प्रोजेक्ट है। यहाँ पर जो साइजेस अवेलेबल हैं वो 135 square yard to 210 square yard है। 135 से 210 गज तक के प्लॉट्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। जो रेट्स फ़िलहाल चल रहे हैं वो हैं अप्रॉक्सीमेटली पचपन से साठ हज़ार पर गज। जैसे हम खेरी कलान गांव से पास करें और उसके बाद हम सीधे चले तो ये पहला प्रोजेक्ट आपको दिखेगा, Soha olive town. तो यहाँ आप देख सकते हैं रोड थोड़ी छोटी ही है और फ़िलहाल ये एंट्रेंस है, ये है जगह जहाँ पे एंट्रेंस रहेगी इस प्रोजेक्ट की। तो इधर आप इस प्रोजेक्ट को देख सकते हैं बाहर से। ये जो प्रोजेक्ट है Soha olive town, ये लगभग 11.25 एकड़्स में ये बनाया गया है। तो एक अच्छा स्पेस है। जो साइजेस हैं यहाँ पर कंपेयर टू अदर प्रोजेक्ट्स जो स्टार्ट होते हैं वो थोड़ा ज़्यादा से स्टार्ट होते हैं, 132 गज से स्टार्ट होते हैं और अप टू 179 180 गज तक जाते हैं। यहाँ पर अभी कंस्ट्रक्शन चल रहा है, हालांकि सारे अप्रूवल्स जो हैं प्रोजेक्ट के वो लगभग डेढ़ साल पहले आ गए थे। अगर हम एंटर करते हैं लेफ़्ट साइड में आप देख सकते हैं बड़े साइज़ के प्लॉट्स 170 से 180 गज के आप लेफ़्ट साइड में देख सकते हैं। यहाँ पर मेन गेट से जब हम एंटर किए हैं और राइट साइड में आप थोड़े छोटे साइजेस के प्लॉट्स स्टार्टिंग फ्रॉम 135 ऑनवर्ड्स देख सकते हैं आप। यहाँ आप देख सकते हैं इन्होंने फैंसी लाइट्स लगाई हैं। अगर हम सोहा के ही प्रीवियस प्रोजेक्ट की बात करें sector 98 में नील सिटी में, तो वहाँ पर मेंटेनेंस डिसेंट है। उन्होंने, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि Omaxe city के से कंपेरेबल है या मनीषा ओक से कंपेरेबल है, बट फिर भी ठीक है। और बहुत ज़्यादा फैंसी प्रोजेक्ट वो नहीं बनाया था कंपेयर टू that. अगर आप लाइट्स देखें तो शायद ये कंपेयर टू that थोड़ा ज़्यादा प्रीमियम रहेगा। अच्छा, इसमें जब हम एंटर किए थे जहाँ से और ठीक एंड में राइट साइड में जाएंगे तो वो कम्युनिटी स्पेस है जो कि हर प्रोजेक्ट को रिज़र्व करना पड़ता है फॉर कम्युनिटी सर्विसेज और जो अलॉट होता है गवर्नमेंट को। तो ये आप देख सकते हैं, अभी देखकर कुछ ऐसा ही लग रहा है, अभी मेंटेनेंस में इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है, डेफिनेटली है। और जो रोड्स हैं बाहर की, अभी फ़िलहाल तो एक डिसेंट कंडीशन में है। हाँ, अब जो थोड़ा पार्ट गांव से अगर आप निकलेंगे तो थोड़ा वहाँ पे अच्छे से कंस्ट्रक्टेड नहीं है रोड्स जहाँ पर काम किया जा सकता है। और अदरवाइज़ अगर यहाँ पर ट्रैफिक थोड़ा बढ़ता है तो इस छोटी रोड में थोड़े इश्यूज आ सकते हैं।
बट अगेन जो मास्टर प्लान है उसमें दोनों साइड और रोड्स आने का प्लान है। तो अगेन ये हमने एंट्रेंस करी थी मेन गेट से। आगे आप फैंसी लाइट्स देख, देख सकते हैं और लेफ़्ट राइट साइड में आप प्लॉट्स देख सकते हैं और ये काफ़ी पीछे तक है। जैसे मैंने बताया साढ़े ग्यारह एकड़ का eleven point two five acres का लगभग स्पेस है। तो एक अच्छा खासा स्पेस है ओवरऑल इस प्रोजेक्ट में। तो ये हमने पहला प्रोजेक्ट देखा है सेक्टर 97 में, Soha olive town. सोहा का पहला project Soha Neel city sector 98 में था। यहाँ पर Soha olive town में अगर रेट्स की बात करें तो लगभग पचपन से साठ, fifty five thousand to sixty thousand पर गज यहाँ पर इस टाइम पर रेट चल रहा है एज ऑफ सितंबर 2024। अभी जो कंडीशन है, अभी जो मेंटेनेंस है वो आपके सामने है। तो बाउंड्री फ़िलहाल नहीं बनी है मेन गेट साइड से और प्लॉट्स कुछ कट चुके हैं, कुछ नहीं कटे हैं, तो काम अभी भी यहाँ पर चल रहा है। कुछ स्ट्रीट लाइट्स भी अभी लगाई जानी है। तो ये ओवरऑल सिचुएशन है इस प्रोजेक्ट की। नमस्कार व्यूअर्स, आज हम देखेंगे S L F Indraprastha greens project sector 97 Faridabad यानी नहर पार में। ये बाकी कुछ प्रोजेक्ट्स जो हमने लेटली देखे हैं उसी की तरह ये भी एक प्लॉटेड प्रोजेक्ट है, गेटेड सोसाइटी है। तो आज हम इसको डिटेल में देखेंगे और जानेंगे इसका टोटल साइज़, क्या-क्या प्लॉट्स, किस साइज़ के प्लॉट्स यहाँ पर अवेलेबल हैं, क्या इस टाइम कंस्ट्रक्शन की सिचुएशन है, और देखेंगे हम प्राइस भी, क्या प्राइसेस इन प्लॉट्स के इस टाइम पर अवेलेबल हैं, क्या ये फ्रेश में अवेलेबल हैं, क्या ये रीसेल में अवेलेबल हैं, इन सब चीज़ों की हम बात करेंगे इस वीडियो में आज। इससे पहले आप हमारे पुराने वीडियोस अगर देखना चाहें तो आप हमारे चैनल पर 98 और 97 के काफ़ी प्रोजेक्ट्स हमने कवर किए हैं ऑलरेडी, उनको आप देख सकते हैं। और हर प्रोजेक्ट में जो रूट है, अगर आप दिल्ली की तरफ से आ रहे हैं तो वो यही है, आप माता अमृतानंदमयी मार्ग से जाएंगे, आगे चलकर एट सम पॉइंट ये डी लेफ्ट से कनेक्ट होगा। फ़िलहाल सीधे जाकर जब खेरी कलान के लिए लेफ़्ट आएगा, वहाँ से खेरी कलान के लिए लेफ़्ट लें और इवेंचुअली आगे चलते चलते आप पहुँचेंगे S L F Indraprastha greens project में। तो आप देख सकते हैं सामने तो रोड अभी छोटी है, बट ये ही एग्जिस्टिंग रोड है फ़िलहाल, बट एट सम पॉइंट यहाँ पर आएगा आपका 75 मीटर रोड भी, और तब यहाँ की अप्रोच थोड़ी ईजी हो जाएगी, बट अभी क्लियर नहीं है कि वो कब होगा। हमने एंटर किया है इस प्रोजेक्ट में SLF indraprastha greens में। एस एल एफ बिल्डर का नाम है, indraprastha greens प्रोजेक्ट का नाम है। तो अगर आप देखें यहाँ पर तो आप थोड़ी सी ट्रेडिशनल फॉर्म ऑफ लाइट्स देखेंगे, आप फैंसी लाइट्स नहीं देखेंगे। तो सिंपलिस्टिक वे में इन्होंने काम करने की कोशिश करी है। अगर मैं इसको कंपेयर करूँ बाकी प्रोजेक्ट से तो सोहा नील सिटी से थोड़ा मुझे सिमिलर ये प्रोजेक्ट लगता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लेफ़्ट साइड में भी आपने पार्क देखा जो कि डिसेंटली मेंटेन्ड है। सेम चीज़ आप सोहा नील सिटी में देखेंगे, but at the same time आप थोड़ा सा आउटडेटेड वहाँ पे, मतलब ज़्यादा फैंसी प्रोजेक्ट नहीं बनाया है। सिमिलरली आप यहाँ पर भी वही चीज़ देखेंगे। एक चीज़ जो आप देखेंगे और आप ऑलरेडी देख चुके होंगे, वो आप मेंटेनेंस को आप नोटिस करेंगे कि फ़िलहाल यहाँ पर घास नहीं कटी है। और ये मैं और बताना चाहूँगा कि 2020 में लगभग चार साल पहले ये रेरा अप्रूव हुआ था प्रोजेक्ट। तो चार साल के बाद अभी जो सिचुएशन है वो आप अपने सामने देख सकते हैं। लगभग फाइव पॉइंट फाइव, साढ़े पाँच एकड़ से ज़्यादा का स्पेस में ये सोसाइटी सिचुएट बनी गई है। और अगर हम प्लॉट्स की बात करें तो यहाँ पर 108 से लेकर एक सौ अड़सठ, one zero eight to one sixty eight square yard के प्लॉट्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। अगर हम रेट्स की बात करें तो रेट अभी यहाँ पर 52,000 से लेकर 60,000 पर गज आपको मिलेगा। It depends on the location of the plot, उसका साइज़, इन फैक्टर्स पे से वो ड्रिवन है। तो जो आउटस्टैंडिंग फैक्टर इस प्रोजेक्ट का है वो उसकी एंट्रेंस अच्छी बनाई गई है। जो लेफ़्ट साइड में इनिशियली हमने देखा था एक पार्क एरिया, वो भी रीजनेबली वेल मेंटेन्ड है। बाकी मेंटेनेंस में कुछ खामियां दिख सकती हैं, बट हम पोजीशन का वेट करेंगे, उसके बाद इस चीज़ को लेकर कुछ कंक्लूड करेंगे। नमस्कार व्यूअर्स, आज हम देखेंगे sector 97 Faridabad Neharpar में सिचुएटेड एक और प्लॉटेड गेटेड सोसाइटी जिसका नाम है La dimora सिटी। काफ़ी पेचीदा नाम है ये La dimora, जिसका मतलब फ्रेंच में होता है the residence. तो नाम तो इन्होंने काफ़ी इंटरेस्टिंग और डिफरेंट लिया है। कैसा है ये प्रोजेक्ट, कितना डिफरेंट है ये प्रोजेक्ट, इसको आज हम देखेंगे इस वीडियो में। अभी आप कुछ झलकियाँ देख रहे हैं इस वीडियो की, आगे चल के हम डिटेल में इस प्रोजेक्ट को देखेंगे। ये प्रोजेक्ट की खास बात यह है कि इस टाइम पर 97 में जितने प्रोजेक्ट्स हैं जो कि कुछ स्टेज तक ऑलरेडी कंप्लीटेड हैं, उसमें ये जो प्रोजेक्ट है ये चीपेस्ट प्रोजेक्ट है अभी इस टाइम पर। इवन जो नए प्रोजेक्ट लॉन्च हुए हैं वो भी इससे महंगे हैं।
तो हम बात करेंगे कि ऐसा क्यों है, क्या अभी यहाँ पर कंडीशन है प्लॉट्स की, उसकी बात हम करेंगे। तो अगेन sector 97 जा रहे हैं अगर आप फरीदाबाद, ग्रेटर फरीदाबाद में फ्रॉम दिल्ली, तो आप इसी रोड से चलेंगे, माता अमृतानंदमयी मार्ग में आप चलेंगे, जो कि आगे जाके at some point FNG से कनेक्ट होगा। और यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है, यहाँ पहुँचने के बाद आप स्ट्रेट जा सकते हैं और फिर आप खीरी कलान के लिए लेफ़्ट ले सकते हैं, या फिर आप यहीं पर लेफ़्ट ले सकते हैं और फिर आगे जाकर आप राइट ले सकते हैं। बट इस केस में रोड की कंडीशन इतनी अच्छी नहीं हमें दिखी, तो इसलिए सजेस्टेड है कि आप स्ट्रेट ही जाएं। और आगे चलते हुए जब आप खीरी कलान क्रॉस करेंगे, अभी फ़िलहाल हम खीरी कलान पहुंच रहे हैं, तो फिर आप जब sector 97 की जो रोड है जो डीपीएस के थ्रू होती हुई जाती है, ये पहुंचती है SLF indraprastha greens, आपको पहला प्रोजेक्ट दिखेगा उसके बाद डीपीएस के बाद। उसके और आगे चल के आपको इस प्रोजेक्ट का मेन गेट दिखेगा। तो अगर आप प्रोजेक्ट्स की बात करें अभी sector 97 में और मेन गेट की अगर बात करें तो मैं कहूँगा कि मेंटेन तो बहुत अच्छे से नहीं है, बट फिर भी एक डिसेंट गेट इन्होंने यहाँ बना रखा है और एंट्रेंस के पास में स्पेस भी इन्होंने काफ़ी बनाया है, तो थोड़ा अंदर को मेन गेट बनाया है। तो अभी हम एंटर कर चुके हैं सोसाइटी के अंदर, आप देख रहे हैं यहाँ पर इन्होंने अच्छी स्ट्रीट लाइट्स लगाई थी, बट आप इनमें देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर लाइट्स में जंग लग गया है, तो कहीं ना कहीं मेंटेनेंस थोड़ा फीका है। आप पर अगर आप प्लांटेशन देखेंगे तो बहुत अच्छी कर रखी है, काफ़ी अच्छे से उन्होंने मेंटेन भी कर रखा है उस प्लांटेशन को। देख रहे हैं कि अब बहुत अभी कुछ बुशेस तो हैं बट बुशेस बहुत ज़्यादा नहीं है, तो एक डिसेंट मेंटेनेंस है इस टाइम पर इस प्रोजेक्ट में। राइट साइड में आप थोड़ा पार्क एरिया भी देख सकते हैं यहाँ पर। अगर इस प्रोजेक्ट को देखने के बाद मुझे लगा कि sector 97 में जो सिचुएटेड प्रोजेक्ट्स हैं उसमें Omaxe city के बाद मुझे जो कंप्लीटेड प्रोजेक्ट है उनकी बात अगर हम करें तो उसमें मुझे ये प्रोजेक्ट एडवांस लगा मेंटेनेंस वगैरह और सब चीज़ों को इंक्लूड करके।
तो एक नेचुरल सा क्वेश्चन था कि क्यों ये प्रोजेक्ट का रेट कम है। हम रेट्स वगैरह की भी बात करेंगे अभी आगे चल के। बहरहाल इस प्रोजेक्ट के बारे में थोड़ा मैं आपको हाई लेवल डिटेल्स दे दूँ अगर तो ये फ़ेज़ वन और फ़ेज़ टू में डिवाइडेड है। फ़ेज़ वन जो प्रोजेक्ट का लॉन्च हुआ था वो लगभग 7.35 एकड़्स में लॉन्च हुआ था और जो फ़ेज़ टू है वो लॉन्च हुआ था 13.25 एकड़्स में। तो लगभग लगभग 21 एकड़ का टोटल ये प्रोजेक्ट है। तो काफ़ी बड़ा ये प्रोजेक्ट है। आ, मेरे ख्याल में सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है sector 97 में। तो आप देख ही रहे हैं हम कितना डीप जा चुके हैं इसमें और और भी आगे तक है ये प्रोजेक्ट और दूसरा तरफ इसका जो गेट है वो निकलता है Omaxe city की तरफ। साइजेस जो यहाँ पर अवेलेबल हैं वो है 130 स्क्वायर यार्ड से लेकर 180 स्क्वायर यार्ड्स तक। तो काफ़ी <clears throat> बड़े साइज़ से यहाँ पे स्टार्ट होते हैं प्लॉट्स 130 गज से। जनरली आप देखेंगे कि डीडीजे में आपको 100 110 गज से आपको प्लॉट्स मिल जाते हैं। यहाँ पे 130 टू 180 स्क्वायर यार्ड्स के प्लॉट्स मुझे बताए गए जो हैं यहाँ पर। और आप अभी काफ़ी अंदर तक हम आ गए हैं और देख रहे हैं यहाँ पर थोड़ा सा मेंटेनेंस फिर फीका पड़ता हुआ दिखता है आपको। रोड्स और प्लांटेशन और वीड्स वगैरह जो हैं वो आपको कुछ उसमें ख़ास फ़र्क नहीं दिखेगा। तो यहाँ पे दिख रहा है कि मेंटेनेंस उस तरह से नहीं है, उस तरह से प्लांटेशन भी नहीं है। स्ट्रीट लाइट्स वैसी ही लगाई गई हैं, इतना मेंटेन नहीं लग रही। तो ये ओवरऑल इस प्रोजेक्ट के को हमने कवर करने की कोशिश करी। आप देख सकते हैं बाउंड्री वॉल्ड है ये प्रोजेक्ट। इस साइड पर बैक, अभी आप लेफ़्ट साइड में अगर देखते हैं <clears throat> तो वहाँ पर कुछ एरिया जो है वो ओपन छोड़ रखा है कम्युनिटी लिविंग के लिए, जो छोड़ना पड़ता है डीडीजे में। तो ये ओवरऑल प्रोजेक्ट है। साइजेस की हमने बात करी, हमने टोटल साइज़ ऑफ प्रोजेक्ट की बात करी। रेट्स की बात हम ऑब्वियसली करेंगे अब। रेट्स जो है यहाँ पर वो हैं लगभग 48 से बावन, यानी forty eight thousand to fifty two thousand पर स्क्वायर यार्ड यहाँ पर रेट्स हैं। बिल्डर जो है लाइट स्टोन बिल्डर है और इसको टाइम हो चुका है लॉन्च हुए हुए और <clears throat> उस हिसाब से अभी कंप्लीशन में थोड़ा काम अभी बाकी है, तो लोगों में थोड़ा कॉन्फिडेंस की कमी है। बट अगर हम लोकेशन देखें, अगर हम बोलें Omaxe city के ठीक साथ में है, डीपीएस वाली रोड पर है, तो काफ़ी फैक्टर्स हैं जो उसके फेवर में जाते हैं।
और ये आप बाहर आ चुके हैं अभी और बाहर निकलते ही आप देखते हैं Omaxe city का गेट। और जो लास्ट प्रोजेक्ट हम इस कंसोलिडेटेड वीडियो में देख रहे हैं वो है Amolik blossomwoods. ये है situated in between Anushree greens and Adore smart city. इसके बारे में डिटेल्स आप इसके इंडिविजुअल वीडियो पे देख सकते हैं हमारे चैनल पर। अगर आपको ये कंसोलिडेटेड वीडियो sector 97 के प्लॉट प्रोजेक्ट्स का पसंद आया हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, हम हमारे साथ बने रहिए और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा। Thank you so much.